नमस्कार, Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है, तो आज के हमारी recipe है मेथी के ठेपले, यानि मेथी के पराठे भी आप इसको कह सकते हैं, अभी सर्द्यों का सीजन शुरू है, और इसमें जो मेथी जो है, वो इजीली मिल जाती है, तो आप इस पराठो को इजीली बना के खा सकते ह तो इसके मेथी, यहाँपे मैने में मेथी को अच्छे से दोकके, कट कर लिया है बारिक बारिक यहाँ पर गेहु का आठा चाहिए, और यहाँपे मैंने लिया है दः, तो मेथि, और आटा है, एक बड़े बरतन में ले लिए इसमें डालेंगे, दो चोड़ी चमज। बेस चमच जो को अजवायन जो है उसको हाथ पर ऐसे ग्रश करकर दालना है फिर हम ऊपर हम मसाले आट करेंगे तो आधी चोटी हमच हल्दी को चाहिए एक चोटी चमच लाल मिर्श पाउडर यहाँ पर हमें डालना है अधी चोटी चमच धनिया पाउडर और नमक जो है वह में ड दो चोटी चमश तेल दिया है हो हम इसमें डाल देंगे और दही है वो हम इसमें आट करेंगे यहाँ पर आटा लगाने के लिए मैं दही का यूज कर गई हूँ इस तरह से हमें यहाँ आटा लगालेना है पहले दही डालके ही में थोड़ा सा आटा लगा लोंगी यहाँ पर देखो मैंने थोड़ा सा पानी यूज किया है आधे कप से भी थोड़ा कम पानी यहाँ पर मैंने यूज किया है दही के बाद इस तरह से हाथ को अच्छे से ओईल से ग्रीस करना है ताकि जो अाटा है वह आथ को चिपके ना यहाँ पर बहुत ज़्यादा सक्त या नरमाटा हमें नहीं लगाने है रोटियों के लिए हम जैसे आटा लगाते है उस तरह का आटा हमें लगा लेना है और इस तरह हमें चोटे-चोटे साइज के बॉल बना लेना है ताकि हमारे प यह69 बेल या लगाएंगे और अच्छे से रोटी बेल लेंगे इस तरह से हमें गेहраж सूख़ा बेलना है open ब्वहत ज Orleans has a lot of interior rustuce अध्ली रखना बहुत Dahaा है हुमे योध्या बेलना है हुँर दो greatly sound जो हो ज़ाधा high नहीं रखना है, medium heat पे हमें इसको roast करना है, शेकना है, अब एक side से हम अच्छे से सेक लेंगे, फिर इसको हम पलट देंगे, दोनों side से अच्छे से 2-3 मिनिट के लिए इसको पका लेना है, फिर इसमें हम आट करेंगे oil, इस तरह से oil को सब तरह spread करना है, इसको पकाने के लिए तीन से चार मिनिट लगते हैं तो इस तरह से हमारा यहां पर मेथि का ठेपला जो है अगर आप सफर पर जा रहे हो तो इसको आराम से खा सकते हो बिल्कुल खराब नहीं होंगे और दही डालने से तो यह बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे यह देखो बहुत ह आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करो और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद दे तो प्लीज मेरे चानल को लाइक करो शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो तो थैंक्स फॉर वाचिंग मैं रेसिपी